Hello friends, welcome to our YouTube channel Robin Boutique. Friends, आज की वीडियो में मैं आपको सिखाऊंगा जेंट्स अंडरवियर कैसे बनाया जाता है, जिसे हम देसी कच्छा भी बोलते हैं। और दोस्तों, काफ़ी सारे ऐसे मर्द हैं जो कि रेडीमेड जो अंडरवियर होता है उन्हें पहनना पसंद नहीं करते। वो घर का बना हुआ या फिर टेलर से इस प्रकार से कपड़े से बनवा के इस कच्छे को पहनते हैं। तो दोस्तों, किस प्रकार से ये जेंट्स अंडरवियर बनता है, कैसे इसकी कटिंग होती है, पूरा ट्यूटोरियल आपको आज की वीडियो में सीखने को मिलेगा, कटिंग और इसकी स्टिचिंग। सबसे पहले मैं आपको बताता हूँ किस प्रकार से आपको मेजरमेंट लेना है और उस मेजरमेंट के अकॉर्डिंग मैं आपको बताऊँगा कैसे कटिंग और इसकी स्टिचिंग होगी। तो फ्रेंड्स, ये देखिए मेरे कलीग हैं, इनका मैं मेजरमेंट लेकर आपको बता दूंगा। सबसे पहले देखिए इस प्रकार से आपको नाप लेना लंबाई का। ये देखिए इस जगह से रखना है इसको आपको। और नॉर्मल एक जेंट्स जो अंडरवियर होता है उसकी लंबाई चौदह पंद्रह, बाकी हर किसी की चॉइस होती है, किसी को लंबा पहनना हो तो वो पंद्रह सोलह इंच तक रख सकते हैं। लेकिन इनका जो मैं अंडरवियर बनाऊंगा उसकी लंबाई रखूँगा मैं चौदह इंच। इसके बाद दूसरा जो नाप लेना वो लेना आपको कमर का। ये देखिए इस तरह से कमर इनकी है थर्टी एट। इसके बाद नाप लेंगे हम हिप साइज़ का, और इनका जो हिप साइज़ है फ्रेंड्स वो है ये देखिए चालीस इंच। इसके बाद आपको एक मेजरमेंट लेना होगा। ये देखिए जहाँ तक इनकी लंबाई आ रही है, लंबाई हमने ली थी चौदह इंच, ये यहाँ से लेकर यहाँ तक, और जहाँ पर चौदह इंच लंबाई है इसी जगह से आपको नाप लेना है इनकी जांघ का साइज़ क्या है, तो वो है दोस्तों ये देखिए लगभग इक्कीस इंच। तो बिल्कुल फिक्स मेजरमेंट लिया है मैंने। अब इस मेजरमेंट में कितनी लूजिंग देनी है, किस प्रकार से आपको कटिंग करनी है, ये सारी चीज़ें मैं आपको बताता हूँ काउंटर पर। तो फ्रेंड्स, आप देख सकते हो मेरे पास ये जो कपड़ा है टोटल एक मीटर कपड़ा है, और ज़्यादातर जो जेंट्स अंडरवियर होते हैं उनमें इसी प्रकार का लाइनिंग वाला कपड़ा आता है और बहुत आसानी से मार्केट से मिल जाता है। आपको उस कपड़े को करना क्या है, इस प्रकार से डबल करना है। देखिए ये जो किनारी वाले हिस्से हैं ये आपको रखने उस तरफ, डबल कर लिया मैंने, आप देख सकते हो। इसको अच्छी तरह डबल करने के बाद इनको बिल्कुल बराबर करें। बराबर करने के बाद फ्रेंड्स अब ये देखिए ये जो कपड़ा है इसको इस प्रकार से आपको फोर फोल्ड कर लेना है। ये देखिए आप देख सकते हो ये जो कपड़ा इधर से भी बंद है, इधर से बंद है, और ये जो किनारी वाले हिस्से मैंने इस तरफ कर दिए हैं। अब आपको करना क्या है, सबसे पहले आपको एक निशान लगाना है किधर, नीचे की तरफ। ये निशान आपको कितना लगाना है, ये लगाना है आपको लगभग डेढ़ इंच। तो ये देखिए डेढ़ इंच पर सीधा एक निशान खींचेंगे इस प्रकार से। ये निशान है दोस्तों नीचे से फोल्ड करने के लिए। अब इसके बाद लगाएंगे दूसरा निशान, वो लगाएंगे लंबाई का। लंबाई है कितनी तैयार, वो है चौदह इंच। तो ये देखिए चौदह इंच है, ये चौदह इंच पे सीधा एक निशान लगाना है आपको इस प्रकार से। ये तो हो गई टोटल दोस्तों इसकी चौदह इंच लंबाई। अब इसको ऊपर फोल्ड करने के लिए हमें दो इंच एक्स्ट्रा कपड़ा चाहिए, तो दो इंच पे एक निशान और लगा देंगे जिस जिसमें कि हम नाड़ा डालते हैं। नाड़े की जगह आप इसमें लास्टिक भी डाल सकते हो। तो दोस्तों लंबाई का निशान हो गया, ये ऊपर से फोल्ड करने के लिए हो गया, ये नीचे से फोल्ड करने के लिए हो गया। अब बात करते हैं कि जो मैंने जिस हिसाब से मैंने मेजरमेंट लिया था उस मेजरमेंट के अकॉर्डिंग आपको कटिंग कैसे करनी है। तो देखिए नीचे से डेढ़ इंच लिया है मैंने फोल्ड करने के लिए, ये दो इंच मैंने ऊपर से फोल्ड करने के लिए लिया है, बीच में जो है ये चौदह इंच लंबाई तैयार है। अब बात करेंगे इसकी, वो करेंगे हम कमर की। तो दोस्तों जो कमर थी वो थी अड़तीस, तो अड़तीस का आपको करना है एक चौथाई। अड़तीस का एक चौथाई कितना होता है? होता है साढ़े नौ। देखिए साढ़े नौ पे मैंने निशान लगाया, ये तो हो गया फिक्स कमर। लेकिन दोस्तों जो इसके अंदर नाड़ा डालेंगे या फिर लास्टिक डालेंगे उसके लिए हमें एक्स्ट्रा मार्जिन चाहिए होता है। तो उसके लिए आपको क्या करना है, कम से कम आपको ये देखिए चार इंच एक्स्ट्रा कपड़ा लेना होगा, ये देखिए इस प्रकार से। तो टोटल कितना हो गया यहाँ से लेकर यहाँ तक, ये हो गया साढ़े तेरह इंच। अब इसी प्रकार से साढ़े तेरह इंच पे आपको सीधा एक नीचे की तरफ निशान लगाना है, ये देखिए ये साढ़े तेरह पे मैंने निशान लगाया, ठीक है। अब ये निशान मैंने क्यों लगाया ये भी मैं आपको बताता हूँ, बिल्कुल स्टेप बाय स्टेप एक एक चीज़ आपको बताऊँगा मैं। अब फ्रेंड्स ये जो मैंने निशान लगाया साढ़े तेरह पर, साढ़े तेरह के ऊपर है, अभी इस निशान को अभी फ़िलहाल छोड़ देते हैं। अब आते हैं नीचे इसकी जो हमने जांग का नाप लिया था। जांग का जो साइज़ था दोस्तों वो था इक्कीस इंच, बिल्कुल फिक्स मेजरमेंट मैंने लिया था। लेकिन अगर मैं बिल्कुल फिक्स इक्कीस इंच ही रखूँगा तो बहुत ज़्यादा टाइट हो जाएगा, तो उसके लिए भी लूजिंग देनी पड़ती है। कम से कम आपको तीन इंच लूज़ लेना होगा। तो इक्कीस में तीन जोड़ेंगे तो कितना हो गया, बाईस तेईस चौबीस। तो ये देखिए चौबीस का कितना बनता है, वो बनता है बारह। तो बारह इंच हम रखेंगे जांग, ये देखिए ये होगी इसकी जांग, ठीक है। अब फ्रेंड्स करना क्या है आपको, अब आपको निकालना है इसका क्रोच एरिया। तो क्रोच एरिया के लिए दोस्तों मैंने नाप लिया था हिप साइज़ का। हिप साइज़ था कितना, चालीस। तो चालीस का आपको करना है एक चौथाई। चालीस का जब हम एक चौथाई करते हैं तो बनता है दस। तो इस निशान से जो किसकी चौदह इंच लंबाई वाली जगह है, यहाँ से आपको लेना है दस इंच, यानी कि एक चौथाई हो गया। ये तो हो गया इसका हिप का एक चौथाई, चालीस का एक जो एक चौथाई बनता है वो बनता है दस, ठीक है। अब इसमें आपको जो क्रोच एरिया लेना है उसमें कम से कम आपको ढाई इंच एक्स्ट्रा लेना होगा। तो कुल मिला के इसका जो आसन बनेगा वो बनेगा साढ़े बारह इंच का। ये देखिए इस जगह से यहाँ तक साढ़े बारह इंच पे आपको निशान लगाना है, ये देखिए, ठीक है। अब ये जो निशान है जो कि यहाँ से टोटल आ रहा है कितना, साढ़े तेरह, और साढ़े तेरह पे निशान मैंने लगाया है ये वाला। इन निशानों को आपस में आपको मिलाना है, ये देखिए इस प्रकार से सीधा। और ये इसका क्रोच एरिया है ये वाला, जो कि मैंने लिया है साढ़े बारह। हिप का एक चौथाई करा मैंने दस, ठीक है, चालीस था इसका हिप साइज, और इसमें मैंने ढाई इंच एक्स्ट्रा ले लिया है। तो दोस्तों ये जो है ना, अब इस निशान को आपको मिलाना इसके साथ, नीचे वाले के साथ, इस प्रकार से, ठीक है। और ये जो इसका बॉटम है इसको आपने इस प्रकार से कटिंग करनी है। अब यहाँ पर जो गुलाई देनी है दोस्तों, वो गुलाई आपको किस प्रकार से देनी है, इसमें कुछ भी आपको गुलाई नहीं देनी, ऐसे कैसी आपको बस कटिंग कर देनी है, क्योंकि जो भी जेंट्स कच्छे होते हैं दोस्तों उसके अंदर क्या है कि म्यानी लगानी ज़रूरी होती है और बिना म्यानी के कभी नहीं बनते। तो सबसे पहले मैं इसकी अब कटिंग कर लेता हूँ, उसके बाद मैं आपको बताऊँगा कैसे इसकी म्यानी की हमने कटिंग करनी है। यहाँ पर कट लगा लेते हैं एक जनरली, क्योंकि यहाँ से जो है ऊपर इसका फोल्ड होगा नेफा, और यहाँ पे फिलहाल वैसे कट लगाने की जरूरत नहीं है दोस्तों, क्योंकि इतना नीचे से फोल्ड होगा। इसको मैं आपको थोड़ा सा खोल के दिखाता हूँ इस प्रकार से। ये देखिए दो पार्ट हैं इसके, एक तो ये हो गया और एक ये हो गया। अब दोस्तों इसके अंदर काटेंगे पहले हम म्यानी। तो म्यानी के लिए देखिए जो साइड से कपड़ा बच रहा है ना ये वाला, अब इस कपड़े को हम यूज़ करेंगे म्यानी में। और बिना म्यानी के कभी भी जो जेंट्स अंडरवेयर होता है कभी नहीं बन पाता। तो फ्रेंड्स ये देखिए म्यानी के लिए कपड़ा मेरे पास इधर से भी बच रहा है और इधर से भी बच रहा है। तो हम जो इसके अंदर म्यानी लगाएंगे, आप कहीं से भी यूज़ कर सकते हो, चाहे इधर से यूज़ कर लो चाहे इधर से कर लो। ये देखिए ये जो कपड़ा बच रहा है इसको मैं यूज़ करता हूँ म्यानी में, इस प्रकार से। म्यानी काटना बिल्कुल आसान है, आप देख सकते हो। म्यानी की जो लंबाई है वो मैंने ली है लगभग आठ इंच और इसकी जो चौड़ाई है वो लगभग है चार इंच। तो दोस्तों इसकी जो कटिंग है वो तो हो चुकी है। तो फ्रेंड्स ये देखिए म्यानी की मैंने कटिंग कर ली है, दोनों की दोनों म्यानी है। अब मैं आपको बताता हूँ कैसे इसकी स्टिचिंग करनी है। तो सबसे पहले ये देखिए ये दो पार्ट है, ये वाला जो हिस्सा है, ठीक है, ये तो नीचे के लिए हमने रखा जो डेढ़ इंच लिया था, इसको आपने इस प्रकार से पकड़ना है। एक पार्ट को उठा लेता हूँ पहले मैं, ये देखिए इस प्रकार से इसको आपने नीचे से इस प्रकार से पकड़ते हुए फोल्ड करना है, ठीक है, ये देखिए इस प्रकार। उसके बाद मैं आपको उसका नेक्स्ट प्रोसीजर बताता हूँ। तो फ्रेंड्स ये देखिए ये नीचे वाला हिस्सा है इसका, यानी कि जो बॉटम साइज है, यानी कि जो जांग वाली जगह है, यहाँ से आपको इस प्रकार से पकड़ना है और ये सीधी सिलाई आपको यहाँ से लगानी है। देखें इसी तरह दोस्तों ये जो दूसरे वाला जो उसका पार्ट है, इधर भी आपको सिलाई लगानी है। तो फ्रेंड्स ये देखिए नीचे मैंने जो सिलाई लगाई है, दोनों ही जगह मैंने नीचे की तरफ सिलाई लगाई है, जो कि मैंने डेढ़ इंच के करीब मार्जिन लिया था। अब आपको क्या करना है, अब आपको इसको करना है इस प्रकार से सीधा, ठीक है। अब उठानी है आपको म्यानी और इस म्यानी को रखना है आपने इस, इस प्रकार से नीचे, यानी कि जो चौड़ा वाला हिस्सा है वो नीचे की तरफ आएगा और जो उसका कॉर्नर वाला हिस्सा है फ्रेंड्स वो आएगा ऊपर की तरफ। और ये जो जगह है यहाँ से, यहाँ से आपको सीधी सिलाई लगानी है और सिलाई लगाने के बाद ये जो म्यानी इस प्रकार से आपकी लग जाएगी, ये देखिए, ठीक है। इसी प्रकार से ये म्यानी आपको दूसरी तरफ भी लगा लेनी है, इस तरफ, ठीक है। दोनों तरफ आपको म्यानी लगानी है। और ये म्यानी लगानी कैसे, इसके लिए चलते हैं मशीन पर। तो फ्रेंड्स ये देखिए म्यानी की जो सिलाई मैं इस प्रकार से लगाई है, अब इस सिलाई को आपने वापस घुमा लेना है और ये जो म्यानी का जो मार्जिन है इसके ऊपर आपको सिलाई लगानी है इस प्रकार से। ये सिलाई दोस्तों मजबूती के लिए लगाई जाती है। अब ये जो मैंने म्यानी लगाई है दोस्तों, इसी प्रकार से आपको दूसरी तरफ भी म्यानी लगा लेनी है। ये देखिए चौड़ा वाला हिस्सा रखना है आपको नीचे की तरफ और जो कॉर्नर वाला हिस्सा है ये रखना है आपको ऊपर की तरफ, ठीक है। और यहाँ से आपको इसको स्टिच कर लेना है, जैसे हमने अभी थोड़ी देर पहले म्यानी को स्टिच करा है। तो फ्रेंड्स दोनों के दोनों जो म्यानी है जो कि मैंने एक पार्ट में लगाई है अभी, अब आपको करना क्या है, ये देखिए इस प्रकार से जब ये म्यानी लग जाती है आप देख सकते हो। अब आपको उठाना है इसका दूसरा वाला हिस्सा, ये देखिए अब इस दूसरे हिस्से को आपने क्या करना है, इस प्रकार से रखना है। ये देखिए, क्योंकि जब एक तरफ म्यानी लग चुकी है तो दूसरी तरफ म्यानी लगाने में कोई भी प्रॉब्लम नहीं आएगी। अब ये सिलाई आपको कैसे लगानी है, ये देखिए ऊपर से आपको ये जो हमने कट लगा रखा है आप देख सकते हो, इस कट से आपको सिलाई को छोड़ना है, यानी कि ऊपर नेफा फोल्ड होगा इसका जो नाड़ा डलेगा, यहाँ से आपको सिलाई स्टार्ट करनी है इस प्रकार से। और इस सिलाई को अब इस म्यानी जो हमने लगाई थी इसके साथ साथ आपको लगाना है। देखें कैसे, इसको इस प्रकार से घुमाव दे थोड़ा सा। और अब फ्रेंड्स इसी प्रकार से जैसे हमने पहले इस पर सिलाई लगाई थी, इस पर भी आपको सिलाई लगानी है। ये मार्जिन को आपने एक तरफ करना है। तो फ्रेंड्स ये देखिए यहीं तक आपको सिलाई लगानी है। अब इसमें रह गई एक लास्ट की सिलाई, वो भी मैं आपको बताता हूँ कैसे लगेगी। उसके लिए मैं आपको लेकर चलता हूँ काउंटर पर। तो फ्रेंड्स ये देखिए एक तरफ का जो आसन है लगभग तैयार है, म्यानी लग चुकी है। अब दूसरी तरफ का आपको कैसे करना है, इसी प्रकार से इसको पकड़ना है और यहाँ से आपको वही ऊपर से ये जो कट है यहाँ से सिलाई शुरू करनी है और ये म्यानी के साथ साथ ये सिलाई लग जाएगी। और इसको भी दोस्तों कैसे लगाना है अब मैं आपको सिखाता हूँ मशीन पर। तो फ्रेंड्स हमारा जो जेंट्स अंडरवियर है लगभग तैयार है। बस ये देखिए अब इसमें ये जो म्यानी है दोनों आमने सामने आ चुकी हैं और अब आपको यहाँ पर लगानी है एक सिलाई, बिल्कुल आसान तरीके से सिलाई लग जाती है। और ये सिलाई लगाने के बाद इस पर भी हम एक्स्ट्रा जो है इसको फोल्ड करके लगाएंगे ताकि बिल्कुल अच्छी तरीके से सिलाई लगे, वो भी मैं आपको बताऊंगा। उसके बाद दोस्तों ऊपर का जो काम है ये बिल्कुल एक सलवार की तरह जैसे हम उसको नेफे को फोल्ड करते हैं, ये सारा का सारा प्रोसीजर मैं आपको अब बताऊँगा मशीन पर। तो फ्रेंड्स आप देख सकते हो जेंट्स कच्छा या फिर जिसे हम बोलते हैं जेंट्स अंडरवियर, ये हमारा कंप्लीट हो चुका है और बहुत ही आसान तरीके से मैंने आपको बताने की कोशिश की है किस प्रकार इसको बनाया जाता है। और दोस्तों ये थी मेरी आज की वीडियो। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करें, चैनल पर पहली बार प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करें और आप हमें instagram पर भी फॉलो कर सकते हो। instagram का लिंक दोस्तों आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। तो फ्रेंड्स मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद जय भारत।